Mangala Vidya Mandir के सभी छात्रों को आपकी हिंदी की शिक्षिका लोना का नमस्कार। तो बच्चों, आज मैं आपको हिंदी की व्याकरण पढ़ाने वाली हूँ। व्याकरण में आज का विषय है संज्ञा। तो बच्चों, आज आप सभी जानते होंगे संज्ञा किसे कहते हैं, संज्ञा की परिभाषा क्या है, संज्ञा की भेद क्या होते हैं। तो बच्चों, आज की पढ़ाई में हम इन्हीं सब चीज़ों के बारे में और थोड़ा ज़्यादा जानकारी प्राप्त करेंगे। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नामों को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा में तीन भेद है, वो है व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। तो बच्चों, हम संज्ञा की इन्हीं तीन भेदों को अभी पढ़ेंगे। हमारा पहला भेद है व्यक्तिवाचक संज्ञा। जो शब्द केवल एक व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध कराते हैं, उन शब्दों को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि आप उदाहरण में देख सकते हैं, रमेश बाहर खेल रहा है। इस वाक्य में रमेश व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। महेंद्र सिंह धोनी क्रिकेट खेलते हैं। इस वाक्य में महेंद्र सिंह धोनी एक व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। मैं भारत में रहता हूँ। इस वाक्य में भारत व्यक्तिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। अमिताभ बच्चन कलाकार है। इस वाक्य में अमिताभ बच्चन व्यक्तिवाचक संज्ञा है। तो बच्चों, हम आगे पढ़ेंगे हमारी संज्ञा की दूसरी भेद, वो है जातिवाचक संज्ञा। जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान की संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं, उन शब्दों को जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि आप उदाहरण में देख सकते हैं, यहाँ पर स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं। इस वाक्य में बच्चे जातिवाचक संज्ञा है। बिल्ली दूध पीती है। इस वाक्य में बिल्ली जातिवाचक संज्ञा है। पेड़ों पर आम लगे हैं। इस वाक्य में पेड़ एक जातिवाचक संज्ञा की उदाहरण है। राम पौधों को पानी देता है। इस वाक्य में पौधा एक जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण है। तो बच्चों, अभी हम पढ़ेंगे संज्ञा की आखिरी भेद, वो है भाववाचक संज्ञा। जो शब्द किसी चीज या पदार्थ की अवस्था, दशा या भाव का बोध कराते हैं, उन शब्दों को भाववाचक संज्ञा कहते हैं। तो बच्चों, हम उदाहरण देखेंगे। ज्यादा दौड़ने से मुझे थकान हो जाती है। इस वाक्य में थकान भाववाचक संज्ञा है। लगातार परिश्रम करने से सफलता मिलेगी। इस वाक्य में सफलता भाववाचक संज्ञा है। तो बच्चों, अभी हम आगे पढ़ेंगे भाववाचक संज्ञा के कुछ अन्य उदाहरण। वो है बचपन, बुढ़ापा, मोटापा, मिठास, ये सब भाववाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। तो बच्चों, आज आपने क्या पढ़ाई किया? आपने पढ़ाई किया कि संज्ञा की परिभाषा और संज्ञा की भेदों के बारे में आपने जानकारी ले लिया है। तो मैं आज आपको इसी पढ़ाई के ऊपर कुछ प्रश्न पूछने वाली हूँ। इन सब प्रश्नों का उत्तर आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। तो आज की प्रश्न इस तरह है कि संज्ञा की परिभाषा लिखिए, व्यक्तिवाचक संज्ञा की परिभाषा लिखिए, जातिवाचक संज्ञा की परिभाषा लिखिए, भाववाचक संज्ञा की परिभाषा लिखिए, व्यक्तिवाचक संज्ञा की पांच उदाहरण लिखिए। तो बच्चों, इन सब प्रश्नों का उत्तर आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। तो आशा करती हूँ बच्चों, आज की संज्ञा की पढ़ाई आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होगा। उन सब प्रश्नों का उत्तर आप अपनी उत्तर पुस्तिका में अच्छे से लिख लीजिए। धन्यवाद।